स्थी वमा सोलीचन चेप्टर 29 एलेक्ट्रिक फिल्ड पोटेंचियल क्वेशन नमबर 63 तो अपने पास एक रिंग देर का जिसका रेडियस आर है इन्होंने स्मूल आ लिया है मैंने केपिटल आ लिया है और यहां पर distance x distance के उपर पोटेंच्छल wanna पोचं़ा और इसवी पोटेंच्छल से अपने को ठीक है इसकी वज़े से यहां पर P के उपर P point के उपर potential find करना है तो इस charge DQ के वज़े से P point के उपर potential मान दो DV आता है तो potential formula क्या होगा K DQ upon R square R क्या है यह वोले distance यह small r देता हूँ DQ upon R K Q upon R आएगा potential कितना होगा K Q by R तो K DQ upon R आएगा आएगा आपका यह potential potential आएगा ओके अब इसी तरह से सभी DQ यहां यह मैं चोटा चार्ड डीक्यू कंसिडरे कि ऐसे DQ बहुत सारे होंगे सभी DQ के वह जैसे potential यह आएगा तो net total potential कितना होगा वेक्टर तो है नहीं है तो simple आपको integrate करना है total potential कितना है यह 0 से V तक integrate कर लेते हैं और इसको integrate करते हैं 0 से Q तक total charge Q कंसिडरे कर लेते हैं ठीक है ओके तो यह देखो आज़ा वी माइनस 0 इस इकल टू के Q माइनस 0 बाई आर यानि यह आगया के क्यू बाई आर ओके चार्ज अपन Q लेते हैं total charge Q है तो Q इस इकल टू क्या जाए है Q is equal to open लेख सकते है Q is equal to lambda into 2pi r क्योंको क्या लेख सकते है lambda into 2pi r यह जाएगा lambda 2pi r और यह small r क्या है फाइतो को रहते हैं hyperdense है hyperdense x square plus r square का root यानि x square plus r square का under root यानि 1 by 2 यह अपने पास क्या आगया यह के अपने पास आगया यह अपने पास आगया potential और के कितना होता है 1 upon 4pi epsilon not into और यह कितना है lambda 2pi r और x square r square power 1 by 2 4pi pi cancel 1 by 2 निचे आगया यह उपर अपने पास answer आगया potential is equal to lambda r 2 epsilon not x square r square की power 1 by 2 यह आपका potential xp होगा अब इसी potential की help से अपने को field find करना है P के उपर कि P के उपर electric field कितना होगा दोको इस दीख्चू की विज़े से field का direction इधर होगा right और हम field का formula क्या लिख सकते है field का formula लिखते है field is equal to dv by dr right अबर r और e का direction same होना चाहिए अगर मैं dv by dr लेता हूं तो field का direction मेरा यह आ रहे है right field का direction यह आ रहे है और मांदो यह angle theta है बट यह field का direction इसके दो component बनेगे क्या क्या मांदो इसको मैंने e बोला दीई बोला तो d e cos theta आएगा एक और e d e आएगा sign theta तो d e sin theta के ऐसे हरकम जैसे इसका मैं बोलूँगा तो इसका field इदर आएगा same d e cos theta d e sin theta cancela out हो जाएगा net आपका field आएगा वो d e cos theta आएगा यहनि जो यह field आ रहा है यह d e आ रहा है अपने को net field जो अपने को find करना है तो आपके net लिखेंगे de net वह क्या होगा जो d e आया उसका cost component करेंगे क्या करेंगे cost component क्योंकि उसका sign component cancel out हो जाएगा ठेके तो d cos component कर देंगे तो d e कितना है अपना d e है d v by dr और d v by dr मतलब v by r बोल सकते हैं यहाँ पर ठीक है, total v by r बोल सकते हैं पर जा integrate करेंगे तो वह आएगा क्योंकि d v को अपन अल्लेडी integrate कर चुक है तो v by r cos theta राइट, v कितना है अपना lambda r 2 epsilon 0 x square r square की power 1 by 2 और r कितना है, r है अपना है x square plus r square 1 by 2, और कोच theta को क्या लिख सकते है कोच theta को लिख सकते है base upon hypotenuse, यह x by r, और r कितना है वापस x square r square power 1 by 2, ओके तो अपने पास formula आगिया, lambda r into x upon 2 epsilon 0, यह x square plus r square की power 1 by 2 तो कितनी बाहर है, तीन बाहर है, यह x square plus r square power 3 by 2 यह आपका आएगा electric field in the direction of x axis और अवे from positive x axis बोल सकते हैं अपन ठीक है, direction का है, positive x axis यह आई के बोल सकते हैं clear, यह आपका electric field होगा और potential अपन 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 लड़ी निखाल चुक है यह आपको potential है